आखिर ऐसा क्यों होता है कि वीडियो भेजने के बाद और देखने के बाद में भी लोग आपके साथ में वर्क स्टार्ट नहीं करते हैं या आपकी सेल्स कन्वर्ट नहीं होती? ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे देखो बेसिकली तीन रीजन हो सकते हैं, जिसके अंदर पहला रीजन ये होता है कि वो वर्क को समझ नहीं पाते, दूसरा चीज वो वर्क के ऊपर ट्रस्ट नहीं करते, और तीसरा चीज उनको लगता है कि ये फेक है, मतलब यानी कि वो विश्वास नहीं कर पाते हैं। वेल, इन सब का सॉल्यूशन क्या हो सकता है? So hello everyone, RAHUL PARJAPAT इस साइड। आज के इस वीडियो के अंदर आपको एक 100% एक प्रूवन फॉर्मूला देने वाला हूं, जिसका आप अगर यूज करोगे तो आपकी जो सेल्स कन्वर्ट रेशियो वो 100% 10x होने वाली है। सो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो कमेंट डाउन जरूर कर देना। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो के अंदर क्या चीजें हम कर सकते हैं जिससे कि अपनी सेल्स का रेशियो बढ़े ना कि गिरे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। There is the one solution कि आप over the call plan present करना स्टार्ट कर दे। अब सर एक क्वेश्चन आता है कि सर करे कैसे और उसके बाद में करे क्यों। अब करे कैसे, इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना रहेगा, जिससे आप सारी चीजें अंडरस्टैंड कर जाओगे कि ओवर द कॉल हम प्लान प्रेजेंट कैसे कर सकते हैं। अब सर करे क्यों, देखो इसके पीछे मैं आपको दो रीजन देने वाला हूं कि देखो आप ज्यादातर लोगों को वीडियो सेंड करते हो तो ज़्यादातर लोग उस वीडियो को पूरे फुल्ली तरीके से वॉच नहीं करते और उसकी वजह से आपके साथ वो वर्क स्टार्ट नहीं करते। दूसरी चीज़ कि सर हम तो वेबिनार में लेके आते, तो आपने देखा होगा कि ज़्यादातर लोग होते हैं ना वेबिनार के लास्ट तक टिकते नहीं है, वो उससे पहले वेबिनार को लीव कर देते हैं और आपका Business को अंडरस्टैंड नहीं करते। उसके बाद आप फ्रस्ट्रेटेड होते हो कि यार लोग मेरे साथ में स्टार्ट नहीं करते, स्टार्ट नहीं करते। तो इससे अच्छा कि आप ज़्यादातर लोगों को over the call plan present करो। अब उनके पास दूसरा ऑप्शन रहेगा क्या, वो आ, बोलते हैं ना कि सारी चीज़ें अच्छे से सुनेंगे भी, अच्छे से समझेंगे भी। यहाँ पे आपका जो सबसे मेन काम रहेगा वो रहेगा आपकी कम्युनिकेशन का, आप कैसे कम्युनिकेट करते हो। सो चलिए इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ जिससे आप ज़्यादातर लोगों को आपको ओवर द कॉल टिकाए रखोगे और सारी चीज़ें अच्छे से समझा भी सकोगे। सो मैं यहाँ पे आपको over the call plan present कैसे कर सकते हो, इसके लिए मैं आपको सेवन स्टेप बताने वाला हूँ, जिनको आपने अगर स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लिया तो आपका जो प्लान प्रेजेंटेशन है इसके अंदर आप परफेक्ट बन जाओगे और आपकी जो सेल्स है वो ओवर द कॉल भी आप कन्वर्ट कर पाओगे। और इसके साथ साथ मैं आपको आठवें स्टेप के अंदर देने वाला हूँ एक बोनस टिप, जिसका आप अगर अपने, आप बोलते हैं ना कि अपने प्लान प्रेजेंटेशन के अंदर अगर यूज करते हो, देन आपकी जो सेल्स है ना वो ऐसे लाइक ए मैजिक होने वाली है, जिसने मैंने पर्सनली यूज किया और जिसकी वजह से मैंने काफी ढेरों सेल्स कन्वर्ट की है। Step number one, save contact number and give time for calling. देखो यहाँ पे ज़्यादातर सेल्स ऐसी होती है जो इंस्टेंटली कन्वर्ट हो जाती है, लेकिन कुछ एक सेल्स ऐसी होती है जो काफ़ी टाइम लेती है, मतलब उनको आपको फॉलोअप करना पड़ता है। और इसके अंदर जो आप कॉन्टैक्ट नंबर सेव करवाते हो ना वो सबसे ज़्यादा रोल प्ले करता है। अब कॉन्टैक्ट नंबर सेव कैसे करवाना, उसके लिए आपके पास में एक राइट इन्विटेशन का फॉर्मेट होना चाहिए। तो आप इन्विटेशन कैसे करोगे, तो इसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे इन्विटेशन वीडियो के लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप अपना इन्विटेशन सीख सकते हो। और इसके साथ साथ में आप उनको जब भी कॉल करो ना तो उनको एक चीज लास्ट में बोल देना कि हाँ जी सर, आप मेरे को WHATSAPP के ऊपर हेलो का मैसेज ड्रॉप कर दो, मैं आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट के अंदर ऐड कर देता हूं, जिससे कि आपको आगे की इंफॉर्मेशन मिल सके। अब देखो यहाँ पे हेलो का मैसेज ड्रॉप करेगा ना तो वो आपके पास ऑब्वियसली वो कॉन्टैक्ट नंबर सेव करके ही करेगा।
अब देखो उसको यहाँ पे ऑप्शन देने हैं आपको कॉलिंग के लिए, क्योंकि देखो ज़्यादातर लोग कंफ्यूज घूमते हैं, तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन प्रोवाइड कराने हैं कि सर चार बजे कॉल करो या पाँच बजे कॉल करो, अपनी सहूलियत के हिसाब से। जैसे आप फ्री हो छह बजे फ्री हो या सात बजे फ्री हो, तो अगले को बोलो कि सर आपको मैं छह बजे कॉल करूँ या सात बजे कॉल करूँ, तो उससे वो एक टाइम चूज कर लेगा और उसी टाइम आपको कॉल करना और पूरा का पूरा प्लान प्रेजेंट करना है। Step number two, build relationship. देखो आपके सेल्स के अंदर अगर इस चीज़ को सीख जाते हो ना तो आपके सेल्स करना बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि लोगों के साथ रिलेशन बनाना एकदम आसान बात है। अब वो कैसे बनाएंगे वो चीज़ मैं आपको इस स्टेप के अंदर बताने वाला हूँ। देखो सिंपल सी चीज़ है कि सबसे पहले आप उनको अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए और उनसे अपना इंट्रोडक्शन ले लीजिए कि भाई वो कहाँ के रहने वाले हैं, क्या करते हैं, कौन से स्टडी करते हैं, वो सारी चीज़ें। और उसके साथ साथ में एक चीज़ ढूंढिए जहाँ से वो आपके साथ में एक अच्छा खासा रिलेशन बिल्ड करेंगे, वो है एक कॉमन ग्राउंड। अगर आप स्टडी के अंदर कॉमन हो तो वो चीज़ आपका कॉमन ग्राउंड हो सकता है, आपका इंटरेस्ट कॉमन ग्राउंड हो सकता है, आप एक जगह से बिलोंग करते हो तो वो आपका कॉमन ग्राउंड हो सकता है। वो आप कॉमन ग्राउंड ढूंढना है जिससे कि आप आगे के लिए टारगेट करेंगे। सो सिंपल सी चीज़ है कि रिलेशनशिप वहीं से आपके बिल्ड होने वाले हैं। अब देखो जितना ओपनली होकर आप बात करो ना, बात करोगे ना अगले के सामने, तो उतना ही आपके साथ वो ओपन होगा और उससे एक रिलेशनशिप अच्छा खासा बिल्ड होगा। सो इस चीज़ को आपको फॉलो करना है। Step number three, tell your story. यार देखो अगर आप किसी भी पर्सन को अपनी स्टोरी बताते हो ना तो वो रिलेट कर पाता है अपने आप से। तो ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप जब भी प्लान प्रेजेंट को स्टार्ट करो ना तो अपनी स्टोरी ज़रूर बताओ। अब स्टोरी के अंदर चार पैरामीटर्स हैं जो आपको डालने हैं, जिसके अंदर पहला पहला पैरामीटर कि आप पहले क्या करते थे, जैसे आप स्टूडेंट हैं तो आप स्टूडेंट बता सकते हो। उसके बाद कैसे आप इस वर्क के अंदर आए कि भाई कहाँ से किसने अपॉर्चुनिटी शेयर की, सोशल मीडिया से मिली, कैसे मिली, क्या क्या चीज़ें मिली, वो सब चीज़ें आपको शेयर करनी है। उसके बाद तीसरी चीज़ आपने यहाँ से क्या क्या चीज़ें सीखी, क्या क्या अपने अंदर इंप्रूवमेंट हुआ। और चौथी चीज़ राइट नाउ आप यहाँ से कितनी अर्निंग कर रहे हो, तो वो चीज़ आपको शेयर करनी है। चार पैरामीटर आपको ध्यान में रखने हैं जिससे कि वो बंदा रिलेट कर पाएगा कि हाँ यार ये बिल्कुल अपने जैसा ही है। अब देखो यहाँ पे एक पॉइंट मैं आपको एड ऑन करता हूँ, वो आपको बिल्कुल ध्यान में रखना, अपनी यहाँ पे झूठ कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं बोलना है, अपनी जो रियलिटी है ना वो ही बतानी है। आप जिस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो ना वही बैकग्राउंड उनको बताना है। अगर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हो तो मिडिल क्लास बताओ, आप अगर हायर क्लास से बिलोंग करते हो तो हायर क्लास बताओ, और अगर आप लोअर क्लास से बिलोंग करते हो तो लोअर क्लास वहाँ पे शो करनी है। और आपके पापा मम्मी वगैरह क्या करते हैं वो सारी चीज़ें उनके साथ में शेयर करनी है अपनी स्टोरी के अंदर। दो मिनट की होनी चाहिए, ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। Step number four, ask a question. यार ये मोस्ट फेवरेटेबल स्टेप है, यहाँ से आप अपनी प्लान प्रेजेंट करने की जर्नी स्टार्ट कर रहे हो। यार देखो सिंपल सी चीज़ है कि यहाँ पे आपको आस्क क्वेश्चन करने, वो ऐसे क्वेश्चन करने जिससे कि वो अपना माइंड ओपन कर सके। जिसके अंदर पहला क्वेश्चन करना कि सर मेरे को एक चीज़ बताना कि आज हार्ड वर्क से ज़्यादा पैसे कमाए जा सकते हैं या स्मार्ट वर्क से। अब क्या चूज करेगा ये आपको भी पता है, मेरे को भी पता है कि ज़्यादातर लोग स्मार्ट वर्क चूज करते हैं, राइट। अगर वो हार्ड वर्क चूज करता है तो यहाँ पे आपको स्मार्ट वर्क के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बताना है। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन कि सर एक चीज़ मेरे को बताना कि आज के टाइम के अंदर आपकी डिग्री की ज़्यादा वैल्यूज़ होती है या स्किल्स की ज़्यादा वैल्यूज़ होती है। या फिर इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हो कि सर आने वाले टाइम के अंदर डिग्री की ज़्यादा वैल्यूज़ होगी या स्किल्स की ज़्यादा वैल्यूज़ होगी? अगला ऑब्वियसली स्किल चूज़ करेगा। तो यहाँ पे यही चीज़ बतानी, इसके बाद में आपको अपना प्लान प्रेजेंट स्टार्ट करना है कि सर जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ उसके अंदर आपको यहाँ पे स्किल सेट सिखाया जाएगा, साथ साथ में वो एक ऐसा स्मार्ट वर्क है जिससे आप महीने के एक अच्छी खासी इनकम जनरेट कर पाओगे। Step number five, what you will learn. यहाँ पे आप क्या सीखने वाले हो? तो देखो आप यहाँ से एग्जैक्टली प्लान प्रेजेंट करना स्टार्ट करने वाले हो, तो इससे पहले आपको उनको बता देना कि सर जो भी प्लान होने वाला वो मैं आपको तीन स्टेप के अंदर बताने वाला हूँ। एंड सर क्या आपके पास में अभी पंद्रह से बीस मिनट का टाइम है या नहीं है, क्योंकि आगे की चीज़ें जो मैं आपको शेयर करने वाला हूँ वो सारी की सारी चीज़ें आपको अच्छे से अंडरस्टैंड करनी है। सो अगला बोले कि यस मेरे पास है, देन उनको बता दीजिए कि मैं देखो यहाँ पे तीन स्टेप के अंदर आपको प्लान शेयर करने वाला हूँ। पहला स्टेप कि आप यहाँ से क्या-क्या चीज़ें सीखने वाले हो, कौन-कौन सी ऐसी स्किल्स है जो आप सीखने वाले हो। दूसरा स्टेप, आप यहाँ से पैसे कैसे अर्न करोगे। और तीसरा स्टेप, आप यहाँ पे वर्क कैसे स्टार्ट करोगे। अब पॉइंट नंबर वन आता है कि व्हाट यू विल लर्न, आप यहाँ से क्या चीज़ सीखने वाले हो। देखो यहाँ पे आपको जो भी आपके पास में प्रोडक्ट है या जो भी आपके पास में कोर्सेज है उनके बारे में ब्रीफ के अंदर बताना है, मतलब पूरा डिटेल नहीं, ब्रीफ के अंदर, जिससे कि वो एक तरीके से क्यूरियस हो जाए कि हाँ यार ये मेरे को करना चाहिए, ये मेरी लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। अब कैसे करना है इसके लिए मैं आपको कुछ एक एग्जांपल बता देता हूँ। जैसे पहला आपके पास में कोर्स है Affiliate marketing, तो आपको यहाँ पे बताना है कि Affiliate marketing है क्या, इससे लोगों की कैसे लाइफ चेंज हो रही है और कैसे कैसे लोग यहाँ पे पैसे अर्न कर रहे हैं। दूसरा, अगर आपके पास में कम्युनिकेशन का कोर्स है तो कम्युनिकेशन के बारे में बता दो कि सर देखो आज कम्युनिकेशन कितना ज़रूरी है। आप अगर आज इंटरव्यू, इंटरव्यू देने जाते हो तो वहाँ पे किस चीज़ की नीड रहती है, आपके कॉन्फिडेंस लेवल की, तो वही चीज़, तो वहाँ पे आप कुछ चीज़ें एग्जाम्पल से रिलेट कराओ और उसके बारे में आप थोड़ी सी डिटेल के अंदर दो। अब जिसके बाद तीसरा, तीसरा जो आपके पास प्रोडक्ट, अगर तीसरा भी है कि भाई जैसे सोशल मीडिया का आपके पास में कोर्स है तो सोशल मीडिया के बारे में बताओ कि सोशल मीडिया से कैसे लोग पैसे अर्न कर रहे हैं और कैसे लाइफ चेंज कर रहे हैं। और अगर चौथा कोर्स आपके पास में इंग्लिश स्पोकन का, तो इंग्लिश स्पोकन के बारे में बताओ कि आज कितना ज़रूरी है और उसके बाद में कैसे लोगों की लाइफ चेंज हो रही है और इन सब कोर्सेज से लोग कैसे कैसे पैसे अर्न कर रहे हैं, उनके सामने ये सारी चीज़ें प्रेजेंट करनी है आपको। सो, इन सब चीज़ों को आपको डिटेल में नहीं, एकदम बोलते हैं ना कि ब्रीफ में बताना, जिससे कि बंदा क्यूरियस हो जाए और उसको लगे कि हाँ यार बात तो सही है, इससे हम अपनी लाइफ के अंदर एक करियर को नया ऑप्शन दे सकते हैं। तो वही चीज़ें आपको शेयर करनी है। Step number six, how you will earn money. यार देखो ये सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर लोग बोलते हैं ना कि सर पैसे कमाने तो आए, अगर इसको आप अच्छे से नहीं बताओगे ना तो लोग आपकी बातें सुनेंगे नहीं। तो इसको आपको अच्छे से बताना। अब कैसे बताना वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, आप एज इट इज़ इसको फॉलो कर सकते हो। देखो मैं कैसे बताता हूँ कि जैसे देखो यहाँ पे सर आपके पास में दो ऑप्शन है पैसे कमाने के। पहला है कि आप जो स्किल से बताइए ना उनको पॉलिश करके आप पैसे कमा सकते हो, लेकिन आपको पता है कि स्किल को पॉलिश करने में दो से तीन महीने लग जाते हैं। लेकिन दूसरा स्टेप है कि आप एफिलिएट करके भी पैसे कमा सकते हो, यानी कि इन कोर्सेज को आप प्रमोट करके भी पैसे अर्न कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक प्रमोशन का सौ दो सौ नहीं, यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये आपको एक प्रमोशन के मिलते हैं। आपकी कंपनी में जो भी मिलते हो आप वो यहाँ पे एड ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पे ये प्रमोशन के जो पंद्रह सौ रुपये मिलते हैं ना, वो वहाँ पे आपको थोड़ा सा फोर्स करना है।
और साथ साथ में आपको कुछ एक चीज़ें एड ऑन और करनी है कि भाई कैसे आपके पंद्रह सौ रुपये का पे आउट बनने वाला है। और साथ साथ में आपको ये भी चीज़ बोलनी है कि सर देखो आपकी सेवन डेज़ की ट्रेनिंग रहेगी, उसके साथ साथ में हम दोनों साथ में मिलकर काम करेंगे जिससे आपका सेवन डेज़ के अंदर ही आपका पंद्रह सौ रुपये का पे आउट बन जाए। वो चीज़ आपको शेयर करने की हम दोनों मिलकर करेंगे। बोलते हैं ना कि हम दोनों वाली बात आ गई ना, तो वहाँ पर वो बंदा एक रिलेट कर पाता कॉमन ग्राउंड को, और जिसकी वजह से वो आपके साथ में वर्क स्टार्ट कर सकता है। और देखो इस चीज़ को जो अर्निंग है, इस चीज़ को आप थोड़ा सा डिटेल में बताओगे ना तभी सारी चीज़ें होने वाली कि कैसे आप अर्न करने वाले हो, क्योंकि यही इस यही किसी भी पर्सन के ना थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, तो इस चीज़ को आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना है। Step number seven, how you start work. देखो ये सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप होने वाला है, तो इसके अंदर आपको अपने आप को कॉन्फिडेंट रखना है, शर्म मत करना यार पैसे मांगने के अंदर, क्योंकि सेल्स कन्वर्ट यहीं से होने वाली है। और साथ साथ में आपको साइकोलॉजिकली भी प्ले करना है और साथ साथ में अर्जेंसी भी क्रिएट करनी है। अब देखो अर्जेंसी कैसे क्रिएट कर सकते हैं, इसके लिए आप कुछ ना कुछ ऑफर दे सकते हो, वो भी लिमिटेड टाइम के लिए। और अगर आपके पास में ऑफर्स नहीं तो मेंटोरशिप दे सकते हो। और अर्जेंसी क्रिएट अगर आप सीखना चाहते हो तो मेरे को कमेंट डाउन कर देना, मैं उसके ऊपर भी आपके लिए एक वीडियो, स्पेसिफिक वीडियो ला के दे दूंगा, जिससे आप एक अपनी अर्जेंसी क्रिएट कर पाओगे। और साथ साथ में अब सेल्स कन्वर्ट कैसे करना, इसके लिए मैं आपको कुछ एक चीज़ें बताने वाला हूँ। देखो यहाँ पे ज़्यादातर लोग गलती क्या करते हैं कि ज़्यादातर लोग गलती यही करते हैं कि पहले प्राइस लो बताते हैं उसके बाद उसको हाई बताते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं करना, आपको पहले प्राइस हाई बताना उसके बाद लो बताना। कि देखो आज जो ये चारों कोर्सेज है इनकी अगर मैं वैल्यूज़ की बात करूँ तो ये है फाइव ट्रिपल नाइन, मतलब करीब करीब छः हज़ार रुपये के ये कोर्सेज है। लेकिन आज ये सेवेंटी परसेंट ऑफ के अंदर चल रहे हैं और ये ऑफर रहने वाला शाम के छह बजे तक या शाम के नौ बजे तक या आज रात के बारह बजे तक, तो आपको मिल जाएगा वन ट्रिपल नाइन के अंदर। तो यार एक सिंपल चीज़ बोली गई है कि यहाँ पे वन ट्रिपल नाइन यार हर कोई पर्सन अफोर्ड कर सकता है। ये चीज़ आप बोलोगे ना बार बार कि सर हर कोई इंसान अफोर्ड कर सकता है, तो वो सोचे कि हाँ यार बिल्कुल अफोर्ड तो कर सकते हैं, तो वो चीज़ बोलना है। तो उसको बोलना है कि सर वन ट्रिपल नाइन के अंदर आपको ये कोर्सेज को परचेज करना रहेगा, उसके बाद ही आपका वर्क स्टार्ट होगा। और वर्क स्टार्ट होने के बाद में क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है वो चीज़ आपको उनको डिटेल बतानी है कि जैसे सर पहले आपको ट्रेनिंग करवाई जाएगी, उसके बाद में आपकी जो पहली सेल है वो तीन दिन के अंदर आने वाले, सात दिन के अंदर आने वाले, वो चीज़ आपको बतानी है। और उसके बाद में उनको एक सिंपल सा क्वेश्चन बोलना है कि सर आपको कोई डाउट कुछ भी है नहीं है, अगला बोले कि जी जी सर नहीं है, देन सर वर्क स्टार्ट करें। तो आप मेरे को बताओ गूगल पे करोगे या फोन पे करोगे? सो, इस चीज़ को आप अप्लाई कर सकते हो जिससे आपकी जो सेल है वो हंड्रेड परसेंट कन्वर्ट होने वाली है। सो, अभी स्टेप नंबर एट एक बोनस टिप है जिसको अगर आपने अप्लाई कर लिया ना तो ऐसे बोल सकते हो कि सेल्स की जंग है ना आप जीत लोगे, वो है विजुअलाइजेशन। अगर आपने सेल्स कन्वर्ट होने के बाद में उसकी लाइफ के अंदर कैसे ट्रांसफॉर्मेशन आने वाला वो चीज़ आप अगर विजुअलाइज कराने के अंदर कामयाब हो गए तो आपकी सेल्स कन्वर्ट होना हंड्रेड परसेंट फैक्ट है। और उसके साथ साथ में देखो आपको कुछ एक चीज़ें और एक एड ऑन करता हूँ मैं। जैसे आपने जैसे ही बोला कि सर मैं सोच के बताऊंगा, ऐसे अगर आपके कोई ऑब्जेक्शन आते हैं तो उसके लिए आप किसी भी पर्सन का जो आपके टेस्टिमोनियल है ना, वो यहाँ पे आपको वीडियो सेंड करने। आप विजुअलाइजेशन कैसे कराओगे, जैसे उसको आपको बताना कि भाई कैसे कैसे आप स्टेप करने वाले हो, कैसे कैसे आपकी अर्निंग होने वाली और अर्निंग आने के बाद में आप कौन कौन से ऐसे ड्रीम्स है जो सबसे पहले पूरे करने वाले हो, वो चीज़ उनसे आस्क करनी है यार। वो चीज़ जैसे आस्क करोगे ना तो उसके ड्रीम जगेंगे, और ड्रीम जगेंगे तो एक सिंपल सी चीज़ है कि वो आपके साथ में वर्क स्टार्ट करेगा। तो इन सब चीज़ों को फॉलो कीजिए जिससे कि आपके पास में बेहतर रिजल्ट आने वाले हैं। और देखो सिंपल सी एक ही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बोलने वाला हूँ कि जो over the call plan presentation है वो अपना फ्लेवर के अंदर डिजाइन करो। Same to same as it is आप कॉपी करने जाओगे तो चतुर्भुज बन के रह जाओगे और कुछ ही नहीं कर पाओगे। तो सिंपल सी चीज़ है कि अपना फ्लेवर एड ऑन करना। मैंने आपको कुछ एक चीज़ें गाइड की है तो इस चीज़ों को आप अप्लाई करना। एंड आप अगर मेरे से instagram पे कनेक्ट होना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मेरा instagram का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप मेरे से instagram पे कनेक्ट हो सकते हो। अगर आपके कोई भी डाउट रहे ना तो आप मेरे को WhatsApp के ऊपर मैसेज कर सकते हो कि सर कहां से करेंगे, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मेरा WhatsApp का लिंक भी मिल जाएगा, तो वहां से आप मेरे से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। और जितना भी हो सके मेरे से मैं आपकी बिल्कुल हेल्प आउट करूंगा, जिससे कि आपकी ग्रोथ Affiliate marketing के अंदर हंड्रेड परसेंट हो सके। अगर आप मेरी प्लान प्रेजेंटेशन की कॉल रिकॉर्डिंग चाहते हो तो कमेंट डाउन जरूर कर देना, और साथ साथ में अगर आप वीडियो के अंदर यहां तक आ चुके हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और साथ साथ में अगर आप चाहते हो कि आपके साथ में आपकी टीम भी ग्रोथ करे तो ये वीडियो उनके साथ में भी शेयर कर देना। और अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आगे बहुत सारा कंटेंट ऐसा आने वाला है जिससे आपकी Affiliate marketing के अंदर जो ग्रोथ है वो टेन एक्स हो सके।